हेलो एवरिवन वेलकम तो शेपर्स एडूकेशन एम रिचा तापडिया आज क्या स्टार्ट करने वाले हैं वेरी इंपोर्टन सर्विसेज ऑफ दे बिजने लास्ट वीडियो में देखे थे बिजने सर्विसेज वन के अंदर कुछ इंशॉरेंस सर्विसेज हमने देखे थे कितने टाइप्स ही होती इंशॉरेंस ही हमने देखे थे ट्रांस्पोर्टेशन सर्विसेज पार्सल पोस्टल सर्विसेज यह सब चीजें हमने देखी थी लेकिन अब उससे भी इंपोर्टन सर्विसेज है यह बैंकिंग सर्विसेज जिस बिना हम बोलते हैं कि हमारा बिज इतने वाले हैं business services, so let's start the chapter. So, let's start the chapter that is business services too, first bank of world started in genewa, यह सबसे पहले start कहा हुआ था, जञानी वा था? ज़ानीवा में हुआ था, in 1400 cents, the word bank is derived from the word banko यह कहां से derived हुआ banko इस word से derived हुआ bank according to RBI, RBI नहीं हमें एक definition दी है that is bank is an institute which collect deposits, bank क्या है एक institute है जो क्या कर रहा है जो deposits करता है हमें भी पता है हमारी पर कुछ भी savings होती है तो हम क्या करते है वह deposit करते हैं हम bank के अंदर क्योंकि हमारी पर surplus है तो हम सुचते है कि कुछ ना कुछ तो हमें उससे interest मिलेगा घर पे रहेगा पैसा तो क्या होगा ऐसे पड़ा रहेगा लेकिन अगर मैं कहीं invest करूँगी अगर में बैंक में डिपॉसित करूंगी तो उससे क्या होगा मुझे उससे इंक्रेस्ट में देगा तो वही RBI ने हमें यह डेफिनिशन दिया है that bank is an institute which collect the deposits which collect the deposits in order to land them क्यों कर रहा है वो deposit कि ताकि वो land कर सके जब लोगों को जर्वत हो तो उन्हें दे सके तो to land them with the condition to return it in at the end of the term कब वो end of the term जब भी भी time होगा या तो हमने fix deposit किया है तो उसके case में क्या होता है 5 years 10 years जब भी it complete होगा तब देगा या फिर वो कब देगा कि जब हमें जरूरत है वापस पैसो की अगर मैंने deposit किया है तो उस case के अंदर जरूरी नहीं है कि मैं FDE कर रहा हूं मैंने बस सेंग कर दिया लेकिन अब मुझे जरूरत है कभी भी तो उस case में मैं क्या कर सकती हूं जब मैं demand करूंगी मुझे bank क्या करेगा वापस return कर देगा तो वही चीज़ा RBI भी बोल रहा है with the condition to return it at the end of the fixed return or whenever it is demanded और at the completion of the period तो यह दोनों चीज़े possible हो सकती है in the banking so clear है RBI नहीं हमें definition भी है now next the function of functions क्या है bank के तो कुछ main functions देखेंगे and कुछ subsidiary functions होगे bank के सबसे पहले main functions क्या है first one that is to accept and collect deposit जो हमने अभी definition में देखा कि तो main function है bank का क्या करना है bank को accept करना है right collect करना है deposit जब हम लोगों के पास surplus amount रहता है तो हम सोचते है क्या करे घर में तो रखेंगे नहीं जाके क्या करेंगे bank में deposit करेंगे कि यार कुछ ना कुछ तो मेरा पैसा बढ़े गाई यह तो हम सब में रहता है कि यार कैसे ना कैसे हमें पैसो को increase करना है right तो वही चीज़े हम क्या करेंगे bank में जाके deposit करेंगे तो सबसे main function यह ही वा to collect the deposits next is to land the money अब मैंने इमाँ पर जाके deposit किये लेकिन अब bank क्या करेगा bank तो नीदी पीपल को जिनको जरुवत है उनको loan देगा तो वह काम क्या हो गया bank का हो गया कि land करना money को अब आप यह देखो bank हम बैंक में जाके deposit करते हैं right bank हमें interest देता है अब bank क्या करेगा bank को भी तो पैसा कहीं से ना मिलना चाहिए तो interest आएगा कैसे bank के पास तो bank क्या करता है loan जब देता है लोगों को उस पे charge करता है interest right अब यह interest क्या करेगा higher rate पे charge करता है और हमें income low rate पे देता है तो यह क्या हो क्या difference हो गया जो इसका benefit हो गया अब सुच हो गया तो bank कैसे अन करता है right तो हमें कम पे देगा हमें 6% interest दे रहा है लेकिन चार्च कर लेगा 8% तो यह benefit हो गया 2% का तो इस तरीके से bank भी अपना benefit करता है अब अब देखोगे कि bank land तो करता है बट किस तरीके से land करता है तो देखो दो conditions होती ही through a loan and through the overdraft and cash credits अब through a loan क्या हो गया अज कर हम देखते बेटा कि बहुत सरी loan हम लोग को मिलते हैं हमें कोई भी type का loan मिल जाता है हमें home loan चाहिए home loan मिल गया education loan चाहिए सब तरीके के हमें loan provide कर रही है banks तो अब इस तरीके से loan क्या हमें ऐसे देदेती है bank नहीं देती कभी-कभी हम लोगों के accounts वाँ open है अच्छा credit विख रहा है तो उस case के अंदर देदेगी bank लेकिन कभी-कभी क्या करते government banks हम से क्या लेगी security लेगी right हम पर कुछ hypothecations लेगी hypothecation क्या होता है कुछ security पर रख लेना जैसे stock को रख लिया property को इन सब चीज़ों को stock या properties को हम बोलते हुआ कर लेगी means कि जितना माल मेरा business के अंदर रखा हुआ है उसके according को आपको loan देदेगी that is hypothecation कि हमें stock को आँ जाके नहीं रखना है लेकिन वह हमारे stock के according क्या करेगी हम लोगों को loan देगी that is hypothecation तो वही चीज़ है कि यह बोल रहा है एक तो हो गया land कैसे करेगी through a loan हमने and second is OD and cash credits यह बहुत important term है overdraft and cash credits right कि कितने बार भी बता दो लोग बूल जाते बच्चे बूलते तो इसे मत बूलिए प्लीज यह बहुत important terms है overdraft, overdraft क्या है दोनों है तो loan right अब OD or CC में difference यह है OD में क्या हो गया कि जैसे मेरा account already open right अब मेरा account अगर open है कोई bank के अंदर उस case के अंदर मैंने क्या गया कि मेरा 1 lakh का amount है लेकिन कोई condition के अंदर ऐसा हो गया कि मुझे कुछ amount जादा उसके अंदर चाहिए मुझे वहां पर 1 lakh 50,000 का क्या करना था किसी को payment कर यह समझ लो 1 lakh 20,000 का payment करने है बट मेरे account में 1 lakh की amount है तो उस case के अंदर क्या होता है कि हम लोग bank को बोलते है कि हमें OD की facility चाहिए क्या चाहिए मैं OD facility चाहिए तो bank हमें OD account open करता है हमारा जिस case के अंदर आपके account में balance रहेगा यह आपके current account में open हो जाता है current account में आपके balance है ल तो उस case के अंदर अगर आपके पास OD facility है तो आपका check bounce नहीं होगा नहीं तो हम देखते है generally बहुत सारे ऐसी cases आते बांस हो गया क्योंकि बैंस ही नहीं है विकिन इस case में आपके पास balance नहीं है लेकिन आपको bank देदेगा 10,000 account that is OD कि आपके account में जितना balance है उससे थोड़ा स CC चाहिए CC account मुझे open करनाना है तो उस case में bank ने क्याट किया एक लाग का आपको CC दे दिया मतलब एक लाग की लिमिट है अब 1 लक में से आपने 60,000 use कर लिए तो उस case के अंदर आपको interest देना पड़ते है उस case में आप इतना amount के साथ interest pay कर दो that is cash credits clear? तो cash credits में क्या होगया प कि 1 month or 2 months के अंदर आपको payment वापस करना है with interest clear? तो OD में आपके पास balance रहेगा और CC में आपको पूरा bank प्रोवाइट करेगी बोत आदे type of loans clear है यह चीज़? I think सबको clear हो गया क्या होता है CC and OD next is to invest up third function क्या हो गया main function invest करना अब देखो bank के पास समझगो amount इतना हम deposits कते है कितने customers आते हैं जो deposits करें अब customers deposit करने के बाद bank ने बहुत loan भी दे दिया NED को जिनको जरुवती phone कर अब के पास कितने बार call भी आता है na loan required है आपको इतने interest को हम loan दे रहे है बहुत अच्छे facility आई है राइट तो ऐसे loan बहुत सारे ऐसे phone calls भी आते हैं तो यह सब होने के बाद भ क्या करेगी वह कई ना कई invest कर देगी वह कुछ Government Securities में invest कर देगी कुछ Shares में invest कर देगी ताकि वह पैसा ऐसा ही नहीं पढ़ा रहे है उसके अंदर भी वह कुछ ना कुछ invest करके कुछ income earn कर सके तो उसे बोला जाएगा to invest then last is to do inter banking transaction inter banking transactions क्या हो गया inter banking के अंदर बोलते ही जैसे कोई अगर bank है जिसके शौटेज हो गया ठीक है और बहुत सा ही बैंक है जिसके पास surplus भी है लेकिन अब मुझे कैसे पता चलेगा किसके पास है और किसके पास नहीं है उस अगसे करेंगी और उस पैसा बहुत है वह मुझे अमाॉंट देगी उसे बोला जाता है इंटर बैंकिंग तो वह जाएगा एक बैंक को जब जरुवत है दूसरे बैंक से अमाउंट लेने की तो उस प्राइश के अंदर यह सारे चांजेक्शन किये जाते हैं क्लियर तो यह सारे हमने यह पर कुछ में फंक्शन देख लिया अब हम देख में कुछ सब्सेडरी फंक्शन क्या है अब इसमें अब इसके अंदर बैंक यह जो भी डिपॉजिटर है कि उनको अच्छे से इंट्रेस दिया जा रहा है कोई अब चैक डेपॉजित हुआ है तो वह सही अमांट में ट्रांफर हुआ है कि फंशे ट्रांजेक्शन जो भी डिलेटेट तो कस्टमर्स है उनके ट्रांजेक्शन सही तरीके से किये जा रहे हैं या नहीं जा रहें यह सारी चीजों का धियान रखा जाएगा एक function हो गया bank का next to do the transactions of foreign exchange foreign exchange तो पता है यह क्या होता है rupees को dollar में convert करवाना right dollars को points में convert करवाना है तो यह सब अलग-अलग हम बोलते currencies में conversion करवाना तो वो क्या है कि अगर मैं कभी import कर रही हूं right तो मुझे payment करना है dollars के अंदर तो क्या करूंगी मैं तो मुझे bank से करवाना पड़ेगा तो कुछ ऐसी bank से सारी banks नहीं provide करते यह function लेकिन कुछ-कुछ banks है जिसको permission दी है Central Bank ने हमारे RBI ने वो functions हमें कौन देता है कुछ banks है जो कि हमें यह foreign currencies के functions प्रोवाइब करते है service प्रोवाइब करते है then next to issue LOC अब LOC letter of credit what is letter of credit अगर हम बात का रहें तो इस case के अंदर जैसे मेरा business है तो उस case के अंदर अगर मैंने किसी को सेल किया ठीक है सेल करने है credit अब सामने वाली पार्टी बोल रहे है कि मुझे तो credit पर ही चाहिए में पास तो इतना नहीं है लेकिन अब मैं उसके साथ first time transaction कर रही हूं मैं कैसे credit पर दे दू मुझे तो उस पर भरोसा बिल्कुल नहीं है और ना उसके अब बेदे तो इतने अच्छे हैं कि में तो उसके से बोलोंगे मुझे एल उस चरह जाते तो बोलोंगे जो कि लेकिया जो और तो बोलोंगे लेका वो अपने को बोलेगा यह विंटितो मुझे लिपके देता है bank that this amount will be paid by the xyz person on this date तो पूरा लिखे देगा इस तरीके से और मुझे देगा तो उस case में क्या होगी मुझे guarantee कौन दे रहा है bank दे रहा है तो इस case में तो मैं दहीर होगी ना बैंक से बड़ी guarantee कौन होगा उससे बड़ा guarantee कुई हो सकता है मुझे बता यह नहीं तो बैंक तो देगा यूँकि बैंक के sign है भाई बैंक तो दे गई तो उस case के अंदर मैं क्यार करूंगी credit पर मैंने गुद्स को सोंड कर दिया तो वही होती है letter of credit कि bank ने क्या किया यह service देदी letter of credit की जिससे उसे goods मिलके और मुझे guarantee मिल गए clear next two issue travelers check travelers check क्या हो या मैं तो हमने कभी सुना ही नहीं तो सुनोंगे क्योंकि अब तो चलता ही नहीं travelers check पहले चलता था जब ATM card debit cards यह सब नहीं होते तो travelers check चलता था कहीं भी हमें traveling के लिए जाना है city के बाहर country के बाहर तो उस case के अंदर क्या होता था कि हमें cash लेके जाना पड़ता है that is very risky हमें तो डर लगता है cash लेकि जाएगा इतना तो उस case में क्या होते है customers क्या करते थे travelers check लेके जाते थे travelers check क्या होता था बैंक से जाके travelers check इसु कर वालो bank आपको travelers check दे देगा बस जहां पर आपको जाकर उसका payment करना है कुछ भी purchase आप कर रहे हो तो उस case में आपको check में क्या करोगे बस साइन करके दे दोगे तो उसकेस में आपको कैश ले जाने की जरुवत नहीं पड़ेगी आज कर ये बंद हो गया क्यों क्योंकि बहुत सारे और सिस्टम्स आगे अपने पास ATM फैसिलिटीज आगी तो यह सब चीजे हमें नहीं चाहिए और एक इस वाट अब अबॉट इस ट्राइलर्स चैप नेक्स्ट इस ड्राफ्ट सब्सक्राइब तो सब ने सुना होगा डीडी इमांड राफ रहाए या अभी आप आगे जब करोगे कोई भी कोर्स करोगे मोसली हम देखते जब फीस प तो वही चीज है कि एक तरीके से हम बोलते है चैक में इतनी सिक्यूरिटी नहीं है जितनी डिमांड राफ्ट में रहते है अगर ड्राफ्ट कहीं आपका मिस्प्लेस हो गया कहीं गुम गया तो भी उसमें जिसका नाम लिखा है वो पैसा वही जाते है अगर मैंने आईसी ए काक में भी चला गया तो पैसा वही डिपॉसित होना है लेकिन चैक में क्या जिसके पास आया पैसा मिल जाएगा उसको राइट है तो ब्लाइंट चैक में तो चैक में तो चांसे है ना और चैक हम देखते हैं कि डैमेज हो सकता है डिस्टॉय हो सकता है यह सब चीजे होती ह तो इसलिए demand draft में secure medium माना जाता है for the payment, तो वही चीज़ है demand draft है, आपके पास अगर आप अपने account से करवा हो तो वैसे करवा सकते हो नहीं, तो आप कोई भी bank में जाके करवा सकते हो, उस case में cash आपको देना पड़ेगा, वो draft आपको बना के देगा, प्लस आपसे कुछ commission charges वो bank right, बस वो draft जाके आप जहां पे आपको institutions में देना है, आप जाके दे दो, right, same branch में वहां पे उसका payment हो जाएगा, तो उसे बोला जाता है demand draft, clear है, next, to provide information related to credit of a person, अब इस case में क्या हो गया, अब समझ लो मुझे कोई कहीं दूसरे institution से पैसो की जरुष है, लोन की जरुष है, या business purpose के ही समझ लो, कुछ मुझे कोई company, कोई party से purchase करने goods को, तो उस case के अंदर credit में लेना है, तो वही चीज़ है कि वो मुझे भरोसा नहीं कर रहा है, कि आपको पैसा कैसे दे, मैंने उन्हें का, मैं आपर one month आपको पैसा return कर दूँगी, तो उस case के अंदर वो मुझे बो तो उस case में सारे transactions उसको पता है, मैंने bank से loan लिया है, मैंने मुझे timely payment की है, तो bank को तुमें हर transactions के बारे में पता है, तो उस case के अंदर bank क्या करेगा, एक solvency certificate दे देता है, और वो certificate के थू हम क्या कर सकते हैं, दूसरे institutions से loan ले सकते हैं, या मुझे कोई भी पार्टी से अग अगा अगर णाराइटर क्या है? यह भी आपने पैली बार सेटा है, अगर नहीं भी के तो अगर sell-out नहीं हुए तो उस case के अंदर यह जो risk उनका रहता है, वो कम करता है, अगर अब और राइटर बोलता है, मैं आपके शार पटिस कर दोंगा, जो आपके sale नहीं हुए है, क उस case के अंडराइटर क्या करेगा? सारे शीर लेगा और जो सेल हुए है वो हो जाएंगे और जो नहीं हो गे वो क्या होगा? जैसे समझो अगर 40,000 शीर लेगा तो वो कौन लेगा? वो 40,000 शीर अंडराइटर ले लेगा यह हमारा रिस्क कम हो जाए है अगर पूरे शीर लेगा तो वही चीज है यहां पर थोड़ा रिस्क बैर करना पड़ा तो वही चीज है यहां पर थोड़ा रिस्क बैर करना है किसको अंडरराइटर तो यहां में बूलता है इस तो services भी बैंक देता है, ATM की services हमें पता है, कितने ATM हम बोते हैं कि एलिया में हम इतने सारे ATM cards, ATM accounts मिलेंगे, तो सब क्या है, हम कहीं से भी जा कि क्या कर सकते हैं, पैसा draw कर सकते हैं, आजकल तो deposits की services भी आ गई है, बहुत सारे banking ने deposits भी start करे, जहां हम withdraw machine देखते हैं, वहाँ सबसीरी functions है, जो कि हमने देखें, जो हमें bank provide करते हैं, क्लियर है सब को? Now, next is types of bank account, now bank accounts देखो, सबसे पहले मुलते saving account, saving account में क्या बोले हैं, कि मेरे तो बहुत सारा amount पढ़ा है, ऐसी surplus amount है, तो मैं क्या तो मैं क्या करूंगी? जा कि मैं एक saving account open कर वा लिया, तो उसकेस के, अधे savings account का open कर वज्याब हमें, जादा frequency of transactions नहीं करने रहते हैं, तो उसकेस में मेरे account में इतना amount save किया हुआ है, तो उसकेस में हमें interest मिलता रहता है, that is half yearly और yearly जैसे भी उनका एक तरीके से, जो भी rules and regulations है तो उसके according हमें interest में बार बार में frequency transactions नहीं कर सकते हैं, that is saving account सबको पता होगा, next is current account, current account के अंदर हम बोलते हैं, जैसे business transactions होते हैं, उसके लिए current account open करना पड़ता है, purchase sale, purchase sale, purchase sale के frequency चलती ही रहती है, तो उसके लिए current account open होता है, उसके के अंदर interest हमें में मिलता है, तो आज के case में कुछ कुछ banks न चार्ड कर गया interest देना, बर सारी banks नहीं किया है, that is current account, current account में हमारे कुछ charges भी लगते हैं, then recurring account, recurring account के अंदर क्या होता है, यह भी तरीके से saving account जैसा है, but इस case में आपको monthly fixed amount deposit करना रहता है, उसे बोला जाते है recurring account, saving से ज्यादा recurring में आपको थोड़ा बहुत interest ज्यादा है, इ password करते ही जाओंगे, तो यह account में save होते हैं, right, तो यह क्या होता है, monthly आपको यहाँ पे deposit करना पड़ता है, जो भी आपका period दिया है, कि 2 years है या 3 years है, उसके बाद आपको क्या होगा, पूरा amount दिल जाएगा, with the interest, clear, बसे इसमें difference ही है, monthly आपको fixed amount deposit कर, and last, that is fixed deposit, जो आपने स interest मिलेगा, जो आपको पहले ही बता दिया जाता है, 10 lakh पर आपको इतना इंटरेस्ट दिया जाएगा, अगर उस case में आपको 10 lakh पर 10 years के लिए आपने करवाया है, उसको आपकी उसको जरुवत है, आपकी amount की जरुवत है आपको तो उस case में अगर 8 years में mature करवा रहे है, उसको तो फोर टाइपस अपकाउंट्स है जो हम बैंक में ओपन तर्फ एक्लिया अब कुछ सर्विसेज देखते हैं क्या प्रोवाइडिद है यह हमने पहले ही देखा है दिमांड ड्राफ जो फीज के लिए हम बोलते हैं कि दिमांड ड्राफ बनाया जाता है वही चीज यह है कि ब प्रिंटेड मीडियम के अंदर होता है कि आपको किसी को भी अगर पेमेंट करना है तो आप यह चैक दे सकते हो डाट इस बैंकर्स चैक वही सिस्टम में सब ऑनलाइन सिस्टम है कार्स है तो उसकेस में यह सब चीजे अब कम यूस होने लग गई है नहीं तो हम बोलते है कि इस की आपनिश भलते है कि सामने वाली पांट को उसकेस में लगा यह फिर इन वाली आर्सक्टी समाइन अम Leah कि मिल जाएगा या फिर विदिन 4-5 यार्स के अंदर ये आपको अमांट वाँ पिर ट्रांसफर हो जाएगा बट आटी जीएस की एक लिमिट है कि आपका ट्रांसेक्शन टू लैक्स या मोर का होना चाहिए तो ये आप आधी आटी जीएस कर सकते हो ये अगरे आपको ऐफसी की जरूवत में है उस case में आपको सामने वाले party का IFSC चाहिएगा क्योंकि उसके according आपका payment किया जाएगा तो वो code होता है जो आपको पता ही है 11 डिजिट का उसमें alpha numeric आपका डिजिट होगा जो आपको उसमें fit करना पड़ेगा और उसके according आप payment कर पाऊगी तो आजकल हम ही पता है RTGS और NEFT ही चलता है हम बोलते हैं यह पेमेंट कर दे यह पांच लाग का पेमेंट चाहिए मुझे फड़ापट उसने क्या कर दिया प्रवाइट कर दिया और में पास payment आगया तो बहुत हम बहुत हम बहुत हैं इस्टेंटली वह पेमेंट हो जाता है हमें बैंक में जाके कुछ करवाने की जरुआर नहीं पड़ती है इसमें आपको ID पासफ़र जो आपको बैंक ही प्रोवाइट करता है वह आपको चाहिए जो हमने देखा कि current account में हमारा already account open है 10 लाग का अगर हमारा account है तो उस case के अंदर मेरा 11 लाग का मैं उसके अंदर क्या कर सकती हूँ ट्रांजिक्शन कर पाऊंगी अगर मेरा already account open है तो right then cash credits भी हमने देखा कि CC account मैंने 2 लाग का open कर वा लिया पूरा credits उसके अंदर मुझे मिल आशकर देती है बहुत easily हमें available हो गया है बस हमें कुछ security उस पर रखनी पर सकती है cash credits के अंदर हमें हाइपोतिकिशन cash credits में क्या होता है लिकिन यह चीज में बताना बूल गी आपको कि CC जो है वो स्रिप business purpose के लिए यूज होगा जो cash credits है ना जो आप cash credits है वो स्रिप आप business purpose क के लिए ही यूज कर सकते हो वो आप घर के personally use नहीं ले सकते है तो cash credits हो होता है वो आपको business के according मिलता है और वो आपको अब e-banking अब e-banking क्या हो गया? electronic banking पहले हम पोलते हैं जब traditional system था तो उस case के लिए electronic जासा कुछ भी नहीं था सारे vouchers maintain करने पड़ते है वो आपको हर एक entry उन्हें क्या करने पड़ती थी लिखनी पड़ती थी एक receipt ऐसे रहते थी vouchers की उसमें जितना उनके पास deposit हुआ है एक कस्टमर का नाम लिखते थे एक कस्टमर को जिसको पेमेंट के वो लिखते थे तो आप सोचो कितना हार्ड वक उनको करना पड़ता था तो यह सब क्या था यह traditional process आ जो यह लिका है the development in banking is seen at this few faces तो traditional process में यह सब होता था सारे बड़े-बड़े लेजर बनाये जाते थे सब मैंड़ी लिखा जाता था आप सोचो कितने transactions होते थे इनके पास तो हरी कस्टमर का कितने कैसे वो लिखते हों कि और कितना यूज टाइम लगता होगा इन लोगों पो ही करना तो वही जीस है अबसे पहले अपना traditional process आया उसके बात connecting computer through networks फी क्या हुआ नेटवर्क के थ्रू connect होने लग गए computers जिसके वज़े से क्या हो गया इनका processing easy हो गया सारे computers एक दूसरे से connected अब बैंक में इतने सारे systems हो है अब network के थ्रू मतलब land के थ्रू हम बोलते connected होगा जब एक ही office में सब बैठे हैं और number of computer systems वहां पर है तो एक server होता है वहां पर जिससे सारे systems क्या होते connected होता है तो उसके इसके अंदर सारी files आपको सारे computers में मिल जाएगी किसी को ऐसे नहीं है कि यह system पर नहीं बैठना है इस system पर नहीं बैठना क्यों कि जिस system पर मिलेंगे उनको सारी files उस सिस्टम पर मिल जाएगी नहीं तो आप सो जो कितने complications आएगी कि अगर मुझे इस system में फाइल वो चाहिए और कोई दूसरा परसन उस पर वर्क कर रहा है तो मुझे उसे उठाना पड़े का नहीं मुझे पर करने दे मेरा फाइल तो यहां पर तो वो कितनी प्रॉब्लम्स क्रियेट होगी तो इसी लिए यह सब चीजे क्या हो गई एक नैट्वर्क के थू सारे computer system में सारे working systems वहां पर क्रियेट हो चुके हैं और जिसको जो फाइल चाहिए वो सारे computer system में मिल जाएगा जिससे क्या हो गया उनका processing और इसी हो गया and then use of internet अभी internet के थू हो सकता है बिना हो सकता है क्या नहीं हो सकता internet तो most important है जिसके बिना processing possible नहीं है clear तो यह three phases हमने देखे सबसे पहले जब नहीं था e-banking तो traditional system के थू सब कुछ चला उसके बाद क्या हुआ networking के थू सब कुछ सार्ट हुआ इंटरनेट हमाले लिए most important है उसके बिना तो कुछ होई नहीं सकतेगा clear तो यह था e-banking the following functions become easy due to use of internet in bank अब क्या-क्या functions are easy हो गए सबसे पहले हम देखेंगे यहापर है core banking अब core banking में क्या होता है जैसे हम बोलते हैं कि देखो कितने सारे branches है right SBI हो गया HDFC हो गया number of branches हमें आपे दिखेंगे बैंक के तो उसके इसके अंदर क्या यह चीज़ पॉसिबल है कि आपने इहां पर सूरत के अंदर अगर HDFC में अकाउंट उपन करवा है तो उसके इसके अंदर अगर मैं कहीं और चली गई मैं एहमदाबाद चली गई बांबे चली गई उसके अंदर अगर मुझे से payment चाहिए right मुझे amount withdraw करवाना है तो क्या वह आपको यह बोलेगा नहीं आप तो सूरत में जाके लो यह बोलेगा तो वही चीज है किसके तुरू पॉसिबल ओए पोर बैंकिंग के तुरू कि अगर आप यहां पर एक भी ट्रांजेक्शन करते हो तो सारे ब्रांच इसमें आपका क्या हो जाएक वो ट्रांजेक्शन हो जाएगा कि अगर आपने यहां पर अगर आपका नाम पर शुग तो वही चीज है कि कहीं भी चले जाए कोई भी ट्रांजेक्शन करने वह पॉसिबल है तो कितना हीजी हो गया यह आज का ट्राइम हाज का जनरेशन की अगर्डिंग कितना इजी फैसलिटीज हमें दी जाले तो यह क्या यह यह सबतार है कि सारा की जालेशन के अच्ण कानेक्टेर कहीं अच्केशन के क्लिए रभी कुछ भी चीज़े कर सकते हैं अब बैंकिंग का हमें कोई-भी सिस्टम चाहिए हमें कुछ भी विड्रॉडा कर वाना है डिपॉजिट्स हमें पते है एटिम सागे इतने सारे मशिन से इतने सारी कार्ड सा गया तो घर बैटे-बैटे हम कुछ भी ट्रांजक्शन कर सकते हैं अब जरूरी नहीं है कि हम सब चाहिए करने के लिए हमें बैंक की जाना पड़ेगा कि हमारे पस बहुत सारे पैसलिटी आ कर सकते हैं लको थाएडी पासवर्त है पूस के अंदर आतने माना पर और ऑन यह पॉसिबल कर सकता है और को हमें त्यूर्ट नहीं है उन्यले त्यूर्ट क.. अपटा कि बैटे कहीं बुए आप बैटे हो कंठी कंट्री के कोहन से भी कोने में आप बैठे हो you can do the transactions of banking with your phone only you need is electronic device and your internet clear तो यह सब चीज़े क्या है यह सब चीज़े बहुत easily possible हुई है by through the internet यह बैंकिंग के वज़े से हम बोल सकते हैं सब चीज़े possibly आपको बहुत easily facilities clear and then last is that is service associated with bank अब क्या के services are associated ATM that is automated tailor machine जो हम बात ही कर रहे थे ATM की हमने SGFC में account open कर वाए हम एक ATM card मिलता है that is ATM के facilities दी गई ATM हमें machines यहां कितनी मिल जाए राइट कहीं भी जाके हमें क्या करना है बस उसमें हमें एक secret pin रहता है वो अपने जाके बात को कोड डालना रहता है कोड डालो और उसके बाद आपको जूँ transactions करने आप कर लो आपको ATM में आपको पता करना है आपको अकाउंट में कितना आपको ब्रृट गरी है किसी किसी बैंक में यह भी रृव सरी थी तेक्स में है कई दूसरे बैंक से हैं unlike यह रिंगर है निकल सकता है यां कि अअधर युस कर सकाने है यह ज़ आपने उसके Pelfelt 먹 इस पास में हम Northwest बहुत बाहर ऐसा या है मुझे मिलने लिए वहां से मशीन सब पैसे नहीं निकल दे तो उस की से अंदर वो थे तरी टाइज आप निकाल सकते हो ऐसे दूसरे अकाउंट से दूसरे बैंक से लिए लेकिन फिल निकालोगे तो चार्ज लगने स्टार्ट हो जाते तो ऐसे बहु बहुत क्रेडिकारब क्रेडिकरण क्या हैं ग्र geliyor anadid register में है credit word avg but टो उमें बिभर बॉर बॉर बिजिसमेंन घ्र में उसमें बहुत सारी आप अब हमें बैसी बीचाथी आप देख्थी और आप देखते हो बहुत सहीस हमें धु यह i. आप आयवुत आर आभ और गारματα यूज करोगे आपनी कित्ते की लिमिट वहाँ पर उपन करवा है credit card में डिपैंड करता है उसके according आप जैसे जरसे amount use करोगे withdraw करने लगोगे उसके according आपको interest charge होने लग जाएगा तो that is what credit card and debit card के अंदर आपके पास already balance रहता है और आप उसको swipe करवाते हो जब भी आपको कोई भी payment करना रहता है तो you can use that debit card क्योंकि already आपके पास उसके अंदर amount है आपके आपके आस amount है and you can use whenever you want swipe कर लो कहीं भी right so that is credit and debit card debit card में already amount है आपका and credit card में आप already credit से पैसा उसमें लेते हो that is call the credit and debit card clear है तो यह आज हमने बहुत सारी services देखे bank की bank क्या-क्या functions करता है कुछ उसके main functions होते हैं कुछ subsidiary functions होते कुछ अलग-अलग हमने और भी services देखी कुछ associated देखे हमने और कुछ हमने उसमें e-banking भी देखी तो यह आज हमने डिटेल में banking का पूरा chapter ही आज complete किया है hopefully आप लोग को समझ में आया है नहीं समझ में आया है तो please message कीजिए comment कीजिए और समझ में आया है तो करना ही है आप लोगों को तो please like कीजिए comment and subscribe कीजिए so done for today okay bye